Hello friends, Competitors Academy channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे PANNA DHAY के बारे में। PANNA DHAY का राजस्थान के इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान है और इनको इसलिए जाना जाता है क्योंकि इन्होंने MEWAR के इतिहास में MEWAR के राजवंश की रक्षा करने के लिए अपने पुत्र का बलिदान कर दिया था, इसलिए इनको बहुत जाना जाता है। और हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों कि किस तरह से इन्होंने MEWAR के राजवंश की रक्षा की। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें। राजस्थान में ही नहीं अपितु भारतीय संस्कृति में PANNA DHAY का नाम मातृत्व, बलिदान, साहस एवं वात्सल्य का प्रतीक बन गया है। PANNA DHAY समर्पण एवं त्याग की प्रतिमूर्ति थी। तो दोस्तों आपको ये बात का ध्यान रखना है मोटा मोटी तौर पे कि PANNA DHAY ने जो है उदय सिंह की रक्षा की थी, ठीक है। उदय सिंह की रक्षा जो है इन्होंने अपने पुत्र चंदन चंदन का बलिदान करके की थी, ठीक है। तो इनके पुत्र का नाम था चंदन। उदय सिंह जो है वो MEWAR का उत्तराधिकारी था, जिसके बारे में हम अभी आगे देखेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। महाराणा सांगा जो थे, महाराणा सांगा की मृत्यु के बाद MEWAR में अस्थिरता रही और सांगा के बाद रतन सिंह शासक बना, लेकिन सन 1531 में उसकी मृत्यु हो गई। उसके बाद विक्रमादित्य MEWAR का शासक बना, लेकिन राजा व उसकी माँ हाड़ी रानी कर्मवती के व्यवहार से MEWAR के सामंत व जनता असंतुष्ट थी। तो दोस्तों जो लास्ट इंपॉर्टेंट शासक हुआ था वो थे महाराणा सांगा, ठीक है। आपको बहुत क्लियरली दिमाग में रखना है कि जो इम्पोर्टेंट शासक है वो महाराणा सांगा थे। उनका युद्ध बाबर के साथ हुआ था। आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर के ज़रूर देखें। महाराणा सांगा के इतिहास के बारे में मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में बता रखा है कि कैसे महाराणा सांगा और बाबर के बीच में खानवा का युद्ध हुआ था और महाराणा सांगा को हार का सामना करना पड़ा था बाबर से, क्योंकि ये लास्ट हिंदू शासक था जो कि बहुत ही ताकतवर शासक था। उसके बाद में बाबर के भारत पर आक्रमण के बाद में जो है मुगल शासन स्थापित हुआ था भारत में, ठीक है। तो हो क्या रहा था कि महाराणा सांगा के बाद उनके पुत्र रतन सिंह आए, रतन सिंह के बाद विक्रमादित्य आए, और विक्रमादित्य के अलावा जो रतन सिंह का जो एक और पुत्र था उसका नाम था उदय सिंह। तो हुआ ये कि इस तो दोस्तों इस दौरान जो है MEWAR में उतने ताकतवर शासक पैदा नहीं हुए थे। तो दोस्तों शासकों की जो क्रोनोलॉजी है आप उसको यहाँ पे भी देख सकते हो कि ये है महाराणा सांगा, उनके नीचे आ रहे हैं रतन सिंह, उनके नीचे आ रहे हैं रतन सिंह, रतन सिंह के बाद में विक्रमादित्य, और विक्रमादित्य के अलावा आ रहे हैं उदय सिंह। अब उदय सिंह के बाद में किसका जन्म हुआ? उसके बाद हुआ महाराणा प्रताप का जन्म हुआ, ठीक है। तो आपको ये कुछ बातें हैं इस तरह से ध्यान रखनी है। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक फ़ोटो दिखाया गया है, इस फोटो में जो है ये है बनवीर, जिसके बारे में हम आगे देखेंगे, और ये है PANNA DHAY। PANNA DHAY ये अपने पुत्र चंदन का बलिदान कर देती है और जो है उदय सिंह को बनवीर से बचा करके उदय सिंह की रक्षा करती है, क्योंकि उदय सिंह जो है मेवाड़ का अभी मेवाड़ का उत्तराधिकारी बचा है, तो राजवंश की रक्षा करने की जिम्मेदारी अभी PANNADHAY के हाथ में आ गई है। अब दोस्तों आपके दिमाग में आ रहा होगा कि PANNADHAY ने उदय सिंह की रक्षा क्यों की, क्योंकि दोस्तों एक तो PANNADHAY का मेवाड़ के राजवंश पे बहुत ज़्यादा भरोसा था। PANNADHAY जो है दोस्तों वो उदय सिंह की धात्री माँ होती है। धात्री माँ का मतलब ये होता है कि जो PANNADHAY हैं उन्होंने उदय सिंह की जो रियल माँ है, जो असली माँ है, उनका नाम था कर्णावती। कर्णावती ने जौहर कर लिया था, तो कर्णावती के जौहर के बाद जो है PANNADHAY ने उदय सिंह का ध्यान रखा था, उनका लालन पालन किया था। इसलिए उदय सिंह की रक्षा के लिए PANNADHAY ने अपने पुत्र का बलिदान भी कर दिया था। ठीक है, अब हम देखेंगे कि कर्णावती ने जौहर क्यों किया था। तो एक्चुअली हुआ ये था कि बहादुर शाह जो थे, बहादुर शाह ने इसी दौरान मेवाड़ के ऊपर जो है आक्रमण कर दिया था। तो आपको पता ही होगा राजपूत राजवंश में ये होता ही है कि वहाँ की महिलाएं जो हैं वो जौहर कर लेती थी। जब भी कोई मुस्लिम शासक मेवाड़ या मारवाड़ जैसे प्रदेशों पर आक्रमण करते थे तो वहाँ की महिलाएं अक्सर जौहर कर लिया करती थी। तो अब हम आगे देखते हैं कि बहादुर शाह के आक्रमण के कारण भी मेवाड़ को अपार जनधन की हानि उठानी पड़ी और सांगा के भाई पृथ्वीराज के औरस पुत्र बनवीर ने सन 1536 में विक्रमादित्य की हत्या करके मेवाड़ के सिंहासन पर अधिकार कर लिया। वह विक्रमादित्य के छोटे भाई बालक उदय सिंह की भी हत्या करके निश्चिंत होकर राज्य को भोगना चाहता था। हालांकि दोस्तों ये जो बनवीर है ना, ये इसमें सफल नहीं हो पाया क्योंकि PANNADHAY ने उदय सिंह की रक्षा की थी। ठीक है, अब दोस्तों चल क्या रहा है, बात ये हो रही है कि जो पृथ्वीराज है ना, यहाँ पे जो पृथ्वीराज है ये महाराणा सांगा के भाई थे और ये चीज़ पहले से ही चली आ रही थी कि महाराणा सांगा के ये जो भाई थे वो चाहते थे मेवाड़ के ऊपर शासन करना, लेकिन राजा किसे बना दिया गया, राजा बना दिया गया था महाराणा सांगा को। तो इस बात से जो है पृथ्वीराज जो है परेशान थे। पृथ्वीराज ने यहाँ तक कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि महाराणा सांगा का हाथ काट दिया था, क्योंकि एक चारण महिला की भविष्यवाणी पर यह बताया गया था कि महाराणा सांगा जो हैं वो मेवाड़ के नए उत्तराधिकारी बनेंगे। तो दोस्तों आपको उसके लिए पिछली वीडियो को देखना होगा, वहाँ पे आपको महाराणा सांगा के इतिहास के बारे में बताया गया है, वहाँ आपको अच्छे से पता चलेगा कि पृथ्वीराज जो है उन्होंने किस तरह से महाराणा सांगा के ऊपर आक्रमण किया था। अब पृथ्वीराज का जो है अभी रोल ये है कि पृथ्वीराज का जो पुत्र है वो उसका नाम है बनवीर, और बनवीर अब जो है वही चीज चाहता है कि बनवीर अब जो है मेवाड़ का राजा बने। अब मेवाड़ का राजा जो है बनवीर कैसे बने? वो तभी बन सकता है जब उदय सिंह और विक्रमादित्य की हत्या हो जाए। तो अब ये क्या है कि बनवीर विक्रमादित्य की हत्या करने में तो सफल हो जाता है, लेकिन उदय सिंह की जो है रक्षा PANNADHAY कर देती है। कैसे? वो अपने पुत्र चंदन का बलिदान कर देती है, उससे उदय सिंह की रक्षा हो जाती है। अब हम आगे बढ़ते हैं, उसके बारे में जानते हैं आगे। तो यहाँ पे देखते हैं दोस्तों, पन्ना उदय सिंह की धात्री माँ थी और कर्णावती के जौहर के बाद उदय सिंह की सार संभाल की जिम्मेदारी PANNADHAY पर आ गई थी। तो उदय सिंह मेवाड़ का भावी उत्तराधिकारी था, अतः बनवीर इस उत्तराधिकारी को भी समाप्त करके अपने राज्य को सुरक्षित करना चाहता था। लेकिन PANNADHAY एक वीरांगना थी, ठीक है, वीरांगना मतलब एक बहुत ही वीर महिला थी, ठीक है। उसने स्वामी भक्ति के अनुकरणीय लगन से उदय सिंह की रक्षा की। उदय सिंह की आयु का ही पन्ना का PANNADHAY का पुत्र चंदन था। अब ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं राजस्थान के जितने भी एग्जाम्स हैं उनमें इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। RAS PRELIMS में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आप पूरा अपना दिमाग खोल के पढ़ें RAS PRELIMS और मेंस के लिए, ठीक है। जो जो रेड मार्क्स में है ये सब इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं कि कर्णावती जो है वो उदय सिंह की माँ थी और उनके भाई का नाम क्या था, वो विक्रमादित्य था। और बनवीर जो है वो आक्रमण करने के लिए आता है, किस के ऊपर आक्रमण करने के लिए? उदय सिंह के ऊपर। उदय सिंह को एक तरह से मारने के लिए आता है, लेकिन PANNADHAY जो है अपने पुत्र चंदन का बलिदान करके, अपने पुत्र चंदन का बलिदान करके उदय सिंह की रक्षा कर लेती है। तो इस तरह से दोस्तों उदय सिंह की रक्षा जो है PANNADHAY ने की थी और यही वजह थी कि PANNADHAY को मेवाड़ की वीरांगना के रूप में भी सम्मान मिलता है। तो आपको दोस्तों इस तरह से जो है क्वेश्चन मिलेंगे, RAS PRELIMS मेंस के एग्ज़ाम में भी मिल सकते हैं और राजस्थान के दूसरे सभी एग्ज़ामों में जहाँ भी राजस्थान की जीके पूछी जाती है वहाँ पे आपको क्वेश्चन इस तरीके के मिलेंगे, ठीक है। तो आप जितने भी ये रेड मार्क में किया हुआ है उसको ध्यान रखें। अब आप ध्यान रखें दोस्तों, इसके बाद उदय सिंह के बाद में जो है महाराणा प्रताप का जन्म हुआ और महाराणा प्रताप भी एक बहुत वीर और शक्तिशाली मेवाड़ के शासक हुए और उन्होंने मेवाड़ के राजवंश को बहुत आगे बढ़ाया। आपको आगे जाके पता चलेगा जब मैं वीडियोस बताऊंगा बनाऊंगा इसके ऊपर, आगे जाके दोस्तों आपको पता चलेगा कि महाराणा प्रताप का अकबर के साथ में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, जो भी एक बहुत ही प्रचलित और प्रमुख युद्ध था और राजस्थान के इतिहास में इस युद्ध की एक अलग ही महत्वपूर्ण पहचान है। तो दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही था, PANNA DHAY के बारे में हमने जाना। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे वीर, और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे वीर दुर्गादास राठौड़ के बारे में। दोस्तों इनका भी जो है इसी तरह से मारवाड़ के इतिहास में, मारवाड़ के राजवंश को बचाने में एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये सब क्लास नाइन्थ की जो राजस्थान बोर्ड की राजस्थान अध्ययन की बुक है, वहाँ से चैप्टर नंबर सेवन से ये सब टॉपिक्स लिए गए हैं। चैप्टर का नाम है राजस्थान के महत्वपूर्ण जननायक। तो दोस्तों आप आपको इस वीडियो सीरीज़ के बाद में इन सब चैप्टर्स को नहीं पढ़ना पड़ेगा, आप सिर्फ वीडियो देख करके भी सब कुछ समझ सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।